कार दोस्तों जैपूर मंदी में आप सभी का सुवागत है और आज तारीक है 17 माई 24 जान लेते हैं क्या बाव रहे सबसे बहले स्पेदे आम का बाव मैं आप पर दिखा देता हूं यह देखे क्वाल्टी देख लीजिए स्पेदे आम की और बाव रहे हैं आज 45 रुपे से ल जो अब माल है 35 रुपे 40 रुपे स्पास है और यह सारी कॉल्टी जो है 45 से लेके पच्पनों के बीच वाली कॉल्टी अच्छी प्लटी के उंदर है बड़िया साइज देख सकते हो अच्छी क्वाल्टी है टौप से टौफ वराइटी है केसर की वी आ गया है और बाओ रही है आज बड़ी में जट गड़िया से बड़ी के tumbOOOlar किरेट है यह ओर अच्छी क्वाउलटी शारी कींसे त्यार हो जाएगा यह कड़ह एक दूसरे के रेट में माल देख लेती है यह यह वी अच्छी क्ाल्टी है और बड़ा साइज है चती सबổiा हो रहा हुआ है इस वाला जो बादाम यौत है अच्छी क्वाल्टी है बड़ा से बड़ा पुस drone पुराइट है और देख सकते हो के साथ है है यह लगrok साइस के साथित के नीचे का माव भी दिखा देता हूँ, ये देखी अची कॉलटि है और नीचे से भी माल देख सकते हूँ कलर देखी बहुत ही पैया कलर है और के नर में माल देखी जिए और बाव रहे हैं आज 60 रुपए पर किलो के इसाब से मदरास वाले देखे आम के साइज बहुत बढ़िया है और कलर बहुत ही बढ़िया है देख सकते हो आप और अच्छी क्वाल्टी के अंदर आती है देसेरी आम यह देख सकते हो देसेरी आम भी आभी काफी मात्रा में आ रहा है मौना मुडिजयापुर के अंदर अच्छी अच्छी क्वाल्टी आ 12 पीस का rate है और cutting भी देख सकते हो आप अच्छी cutting के अंदर है और quality बहुत ही बड़िया वाली है ताजा माल है बिलकुल और box packing रहेगी इसके अंदर 12 पीस की यह देख सकते हो चांदर variety के अंदर है और यह अभी पूरी तरह से तयार नहीं है एक दो जिन के अंदर पूरी तरह तियार हो जाएगा रहा अच्छा कलर आ जाएगा इसके अंदर कच्छा बदाम देख सकते हो आप कच्छा बदाम भी मौना मंडी में काफी मात्रा में आ रहा है और यह देख सकते हो 800 ग्राम के आज पास का एक पैकेट बना हुआ है और बाव रहा है आज 160 रुपे से लेके 110 रुपे के बीच में अच्छी क्वाल्टी है और साइज आप देख सकते हो पैकिंग भी आपको दिखा देता हूँ और तो एक बॉक्स है उसके अंदर किस पैकेट की पैकिंग आती है और क्वाल्टी बहुत ही बड़ी वाली है और कच्छा बादाम है यह और दूसरी भी व अच्छी क्वाल्टी है और चेरी भी अच्छी क्वाल्टी के आ रही है का रही है चेरी की साइजición की हनकी पैकिंग है box packing है और color भी देख सकते हो size देख सकते हो अच्छी quality के अंदर cherry है और बाव रहे हैं आज एक box का 500 से लेके 200 रुपे तक भी का है आज एक box और वजन लगबग है 800 से 900 ग्राम के आसपास एक किलो का नहीं रहता है ये box और quality देख सकते हो आप ताजा माल है बिल्कुल और packing इस प्रकार से आती है box के अंदर और काफी मातरा में आ रही है चेरी भी मौना मंडी में और quality medium वाली है पलम की और इसको आलो बुखारा भी बोलते हैं और अभी मैं दिखा देता हूँ केसर वाली एक दूसरी विराइटी भी है ये देखे केसर है ये और गुजरात वाला केसर है ये वाला और इसका बाव रहा है 60 रुपे, 70 रुपे के आसपास अच्छी quality के अंदर है देख सकते हो आप बड़े quality है, size भी बहुत बढ़िया है, color भी अलकल का आ गया है और एक दो दिन के अंदर ये अच्छे तरीके से त्यार हो जाएगा इसमें थोड़ा पिला पना जाएगा और test बहुत ही बढ़िया 10 किलो के आसपास है इसवाली का जैसे कि आप देख रहे हो quality बहुत है और यह देख सकते हो पपीता, पपीता एक नमबर जो माल बीका है वो बीका है, 24-25 रुपे पर किलो के इसाप से और जो दो नमबर माल रहता है आज 12 रुपे पर किलो के इसाप से अच्छी quality के अंदर इसमें दो नमबर पही चीज देख सकते हों और सामने देखरेऊ हुआ आप तोडा दागी रहता है, और क्वाल्टी ठीक ठाके रहती है इसकी और ज्यादातर जूस बगरा में ज्यादातर यही मातरा यही काम आता है और क्वाल्टी मीडियम यह देख सकते हो और बाओ 12 रुपे पर किलो के साब से भीका है यह वाला पर पिता साइज अच्छे कासे हैं लेकिन क्वाल्टी थोड़ी अलकी है ज्यादा पका हुआ माल रहता है इसमें दादे माल रहता है वो सारजूस बगरा के लिए जाता है और बाओ 12 रुपे पर नारियल के बाओ आज रहे हैं एक नमबर नारियल भीका है आज 42 रुपे पर पीस के इसाब से और पैकिंग आप देख सकते हो 15 पीस की पैकिंग भी है 20 पीस की पैकिंग भी है और क्वाल्टी अच्छी है सारे मोटे साइज के अंदर है अच्छी क्वाल्टी के अंदर है पैकिंग बना दी गई है सारे माल की और इसमें जो दो नमबर नारियल रहता है उसका बाओ राया है आज तीस रुपे पर पीस के हिसाब से वो भी अच्छी क्वाल्टी आती है साइज थोड़ा सा अलका छोटा आता है और वो भी तीस रुपे टक विका है और यह देख सकते हो रानी पाइनेपल है रानी पाइनेपल में लगबग तीन किलो के असपास के साइज है और आज बाव रहे हैं 42 रुपे पर किलो के हिसाब से एदराबाद वाली मौसमी के और जो मरस्टर वाली मौसमी है उसका बाव रहा है 35 रुपे से 37 रुपे के बीच में वो भी अच्छी क्वाल्टी रहती है लेकिन एदराबाद वाली मौसमी में थोड़ा जूस की मातर ज़्यादा रहती है इसलिए उसकी डिमांड भी थोड़ी ज़्यादा रहती है तो आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर रोज के बाव आप तो अचाने से पोच्छते रहें लाइक कर दीजे शेर कर दीजे तो मिलते हैं नई वीडियो में चलती धन्यवाद दूस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद